आगे बढ़ते हैं। nafs kya hai, nafs ki pehchan kya hai, क्या है भाई? nafs पर तो बहुत बात हम लोग किए हैं हो। फलसफा nafs देखो, ये मत समझो कि मामू का वीडियो है, समझो कि किसी आदमी का वीडियो है। दादा का नाम लेकर के तुम मेरा वीडियो सुनो, जरूर तुमको बात समझ में आएगी। मेरा नाम मत लो, है कि नहीं? ज़्यादा मेरा चेहरा आपको तो पसंद नहीं आया तो उसको ढक दो ऐसे <laughs> ऐसे मोबाइल से हम तो ढक देते, किसी का चेहरा नजर नहीं आता तो हम ऐसे ढक देते हैं, अब सुनते रहते हैं। नहीं देखोगे कुछ सुनबे तो। अब दादा को तस्वीर लाओ, नाना को बोलो नाना हमारे दिमाग में सही बात उतारिए तो बोलने वाला कोई भी हो आ जाएगा समझ, क्या प्रॉब्लम है कि नहीं? तो कहने का मतलब ये, देखो nafs पर हम फलसफा nafs भी बयान किए हैं, nafs की pehchan भी हम बयान किए हैं और बहुत अच्छी बात उसमें समझाई गई है। देखो मोटा मोटी समझ लो, इसमें nafs पर पहले भी बात हम लोग पिछले मजलिस में भी किए थे और बराबर होता रहा था, क्योंकि एक ऐसा टॉपिक है, इस टॉपिक पर जितना बात किया जाए कम है, क्योंकि nafs का सत्तर हजार पर्दा है तो बात तो भाई सत्तर हजार बार भी कीजिएगा तो भी कम पड़ेगा, नहीं पड़ेगा? बात सही है कि नहीं? हाँ, पहला जो काम है नफ्सवे का है। हाँ, इस पर देखिए बात हमको याद आ गई। आपके ससुर जनाब जमाल साहब, जनाब इदरीस साहब एक दिन आए दतरौल, देखिए सुनने में बड़ा मजा आएगा, जिक्र हो जाता है। तो दादा से मिलने के लिए आए थे आपके जमाल साहब और इदरीस साहब, तो उनका तो आदत था वो सलाम अलैकुम वालेकुम सलाम, पानी वानी पिए, चाय पिए, मुझे अस्टिया पर बाहर में बैठते थे। हमारा काम था चाय ला कर ला करके अपना वहीं पर कोनो ऐसे बैठ बैठ जाते थे। हाँ, सुनते रहते थे तो क्या मतलब कन्वर्सेशन होता है, यही हमारा आदत था गंदा, उसका फायदा अभी हो रहा है। <laughs> कल गया हो तो सबके मुरी धोले कितना दिन होले? बोले हुजूर बड़ी दिन हो गए। बोले नफ्सवा के चिन्हो है? चुप, नफ्सवा के चिन्हो है? हो जे बोले कुछ चुप, दोनों को मुंह से एक बोली पंद्रह मिनट तक नहीं निकला। हाँ, आप उस वक्त बात नहीं हुए थे, ये पहले की बात। हाँ, हो नफ्सवा के चिन्हो है? नहीं चिन्हो ये हुजूर, काहे लावा है तो हमरा है झूठो, बूढ़ा हो नहीं आते आते अभी तक नफ्सवा को नहीं चिन्हो, बूढ़ा हो नहीं आते आते अब कहिया चिन्हमी। एकदम बड़ी गुस्सा आए थे जी, समझे ना क्या बताना। मैंने गुस्सा जब उनको आता था तो रगड़ देते थे, बड़ी चीज बोल दी इनको जी को पता हमको यादो नहीं, लेकिन जड़ा गए पूरा। अब तो पंद्रह बीस मिनट तक ये सब सख्ता में रह लो दोनों। उसके बाद कुछ समझाया थोड़ा थोड़ा, काहे तूने सब आवा मर्द इतना दिन से आ रहा नफ्स सब चिन्हो हो। बोले जी काहे लावा, बड़ी अफसोस हुआ दादा। दादा को देखा हम उसी दिन मुरीदों से इतना अनसेटिस्फाइड है, इतना तकलीफ, काहे सब आवो है, को बतिया समझो नहीं तो आवो काहे सब झूठो रास्ता ना पो खाली।
कुछ समझलथिन तो कुछ समझ में आवा, बाद में फिर हम काफ़ी चिंतन कर लिए। हम कहलिए अरे साला लगो nafs में भारी चीज़ हो, हम पकड़ लिए। हम कहलिए अच्छा लगो nafs में भारी चीज़ हो। मास्टर मोइन साहब के साथ क्या हुआ कि थे उनका कुछ दिमागी तवाज़ुन बिगड़ल था, तो उनसे भी कुछ पूछे, आए थे तो कुछ पूछे उनसे, तो वो भी गलत बताए। ऐसे पूछे nafs nafs के बारे में कुछ पूछे थे या अल्लाह के पहचान के बारे में बोले थे, अल्लाह कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है अल्लाह, तुम्हारे वजूद में कहाँ है अल्लाह? तो इशारा कर दें। तो दिमाग जब पूछो पूछो पीर साहब जब कुछ पूछ देता है तो मुरीद का तो पहले तो आधा टेम्परेचर वो मैंने पस्त हो जाता है, अरे बाप रे बाप जाने क्या होगा। वो तो हाँ, हाँ आप भी उस हम पकड़ाए हैं एक दो बार, हम देखे हैं। अभी तक तुम्हें थोड़ा नहीं चिन्हा। तब कोई इशारा किया, फिर उनको बताया कि नाभि के नीचे, नाभि के नीचे, नाभि के नीचे। अरे भाई ठीक है, देखिए देखो ऐसा है ना कि जवाब उनका भी गलत नहीं था, ठीक है। जो आदमी जहाँ पहुँच रखता है वो तो वहीं ना बतावेगा, लेकिन वो उनका पूछने का जो मकसद था वो बताना चाहिए था, वो अपने हिसाब से देख रहे थे, तो उनका जहाँ तक जो समझ था वो अपने हिसाब से बताए। बहरहाल nafs जो है, nafs एक मामूली चीज़ नहीं है बाबू, nafs एक बहुत बड़ा चीज़ है और बहुत भयंकर चीज़ है। हमने कहा कि nafs का सत्तर हजार पर्दा है, समझो कि नहीं। अल्लाह और बंदे के दरमियान अगर कोई दीवार है तो उस दीवार का नाम है nafs. इतना मोटे मोटे समझ लीजिए। अल्लाह और बंदे के दरमियान में जो दीवार है उसी का नाम है nafs. अब कहिएगा हर बार आप नया नया बात बताते हैं, जी हाँ हम नए नए बात बताते हैं। क्या है नहीं, समझिए, हर एंगल से समझिए, हर एंगल से समझिए। अल्लाह और बंदा के दरमियान जो दीवार है उसी का नाम nafs. उस nafs को पहचान लीजिएगा तभी अल्लाह को पहचानिएगा। इसीलिए कहा गया कि मन अरफा nafs फ़क़द अरफा रब, जो कोई nafs को पहचाना वही अपने रब को पहचानेगा। तो उसका मतलब आप ये नहीं समझिए, बुजुर्गों ने लिखा कि इसके इक्कीस नहीं बाईस तफसीर हैं, ट्वेंटी टू इसका तशरीह में ट्वेंटी टू मानी है, बाईस माना है इस हदीस के। मतलब क्या हुआ कि मामला बहुत गंभीर है, मामला बहुत गंभीर है। हाँ, कोई आदमी ये नहीं समझ ले कि अच्छा ये नफ्सवा है वो है खुदा है, ऐसा भी नहीं समझ सकते आप।
nafs का उल्टा खुदा है, nafs का उल्टा खुदा है। जो नफ्सवा है वह खुदा नहीं है, ऐसे समझिए। फिर जब नफ्सवा पाक हो जाएगा तो वही खुदा हो जाएगा, वो भी सही है, वो भी सही है और ये भी सही है, लेकिन बहुत इसके अंदर टेक्निक है भाई। बाईस तफसीर इसकी है, मन अरफा नफ्सहु फ़क़द अरफा रब की। इसको नहायत ही और गौर करने की ज़रूरत है। मोटा मोटी बात इतना समझ लीजिए कि nafs हमारे अंदर चार प्रकार के हैं, ऐसे तो सात प्रकार के होते हैं, लेकिन मुख्य रूप से चारे मानिए। और उसको जब पहचान लीजिएगा तो अल्लाह तक आपकी पहुंच हो जाएगी, वो nafs की दीवार गिर जाएगी और आप हक तक पहुंच जाइएगा। nafs की दीवार को गिराने के लिए ही राह सुलूक को तय किया जाता है, और कोई काम नहीं है। आज जो कहता है ना कि खूब काम है, कोई काम नहीं है। हजरत शिबली रहमतुल्लाह अलैह से लोगों ने पूछा कि आप अल्लाह तक कैसे पहुंचे? आपने कहा कि तीन दिन में पहुंचे। पहला दिन हमने दुनिया छोड़ा, दूसरा दिन उक़बा छोड़ा, तीसरा दिन अल्लाह के पास पहुंच गया। एक बुजुर्ग से किसी ने पूछा कि आप अल्लाह तक कैसे पहुंचे? तो उन्होंने कहा फारको nafs का वो ताला, nafs को छोड़ा और पहुंच गया। मतलब क्या हुआ? मतलब साफ है, nafs छूटेगा रब मिलेगा, nafs छूटेगा तो रब मिलेगा। ये nafs का पर्दा जब चाक होगा, वो घड़ा फूटेगा तो रोशनी हक की बाहर निकलेगी। थीम वही है, वो घड़ा ही nafs है जिसका जिक्र अभी हम करके गए, वही घड़ा nafs है। और उस घड़े में तरह तरह के रंगो रोगन है, दौलत का रोगन, पैसे का रोगन, अपने इल्म का रोगन, अपने खूबसूरत होने का रोगन, अपने आ, मर्तबे का रोगन। जितना रंग बिरंगा उस घड़ा को आप कीजिएगा, जितना आप सॉलिड कीजिएगा, उसको फोड़ने में उतने तकलीफ लगेगी। अरे बात समझ में? घड़ा फोड़ना है तो जरा बढ़िया कच्चे रहने दो ना यार, काहे होते पक्का कर रहे हो, फूटने में तकलीफ कम होगा ना। आप पक्का का करोगे तो फूटने में तो लालच लगेगा, कैसे फोड़ूं कि नहीं फोड़ूं, फोड़ूं कि नहीं फोड़ूं, नहीं फोड़ोगे। और यही वजह है कि निन्यानवे परसेंट सालिक रास्ते से लौट आते हैं। क्यों? बहुत अफसोस होता है उनको घड़ा फोड़ने में। फोड़ कैसे देंगे जी, इतना मेहनत से घड़ा बनाए हैं, कंकर चुन चुन महल बनाया है ना गनवा जी, कैसे छोड़ेंगे उसको? बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है भाई, लेकिन छोड़ना तो पड़ेगा।
मरिएगा तो सब छोड़ना पड़ेगा, लेकिन अगर मौत से पहले मर गए तो nafs से गुजर जाइएगा, मंजिल को पा लीजिएगा। फार को nafs का वो ताला। तो उस nafs के मंजिलों को चाक करने के लिए, उससे पहुंचने के लिए राय सलूक की सबक लीजिए, nafs को हलाक कीजिए। इतना समझ लीजिए कि nafs आपका सबसे बड़ा दुश्मन है। nafs आपका सबसे बड़ा दुश्मन है, क्योंकि वही दीवार है आपके यार तक पहुंचने का। रोका है, रोका, रुकावट है। अपने पीर से मिलिए, पीर से मिलकर के सबक लीजिए, जिक्र लीजिए और लग जाइए हलाक करने में, उस nafs को हलाक करने में। सबसे बड़ा nafs हमारा, उसको हलाक कीजिए तो लवामा होगा, फिर मुलहिमा होगा, फिर मुतमइना हो जाएगा, तब मजा आ जाएगा। नहीं
थोड़ा सा और जानना चाह रहे थे कि हम वो तो ठीक है, ये है वो है, लेकिन उसकी पहचान कैसे होगी?
हम्म। अच्छा, हाँ, तो पहचान हम्म।
क्या है वो तो सुन चुके हैं, पहचान कैसे होगी? और
बिल्कुल। तो हम तो पहले बयान कर चुके हैं कि nafs की पहचान अलग अलग जाविये से लीजिए। nafs की पहचान पर हमने बयान किया पहले भी कि सातों nafs का अलग अलग पहचान लीजिए। जितनी बुराइयां आपके पास है, हमारे पास है, वो सब nafs है। जितनी बुराइयां हैं सब nafs है। यहाँ तक कि अच्छाइयाँ की ख्वाहिश भी आपका nafs है। कैसे समझ में आएगा? पहले nafs अम्मारा जो है उसको चाक करना पड़ेगा। nafs अम्मारा जो है, जो सर्कस है, उसको चाक करना पड़ेगा। उसकी पहचान क्या है बताए थे? वो गुनाह करके अकड़ता है, गुनाह करके अकड़ता कहता है कि अच्छे किए। समझ जाइए कि अभी आप nafs अम्मारा में हैं। आप तौबा इस्तिग़फ़ार कसरत से कीजिएगा तो गुनाह करके आपको, जब आपको गुनाह करके शर्मिंदगी महसूस हो, तब पहचान होगी कि हाँ nafs अम्मारा टूट रहा है और लवामा बन रहा है। नहीं समझे? तो पहला तो हार्ड वही है, अम्मारा है। nafs अम्मारा सबसे हार्ड nafs है, जो तरह तरह की ख्वाहिश, तरह तरह की आरजू करेगा और गुनाह करके भी अकड़ेगा और कहेगा जो हूं से मैं हूं, मेरे आगे कोई नहीं, मेरा ही सब कुछ अच्छा है, मेरा ही हुनर अच्छा है, मेरा ही सब कुछ अच्छा है, मेरे अंदर बहुत खूबी है। नहीं तो ये ये सब पहचान उसकी है, सबको पहचानिएगा तब। जेर ऐसे नहीं होगा वो ना, वो जिक्र से जेर होता है। और किसी पीर के निगरानी में चलना पड़ेगा तो जिक्र करते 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 वो हलाक होगा, फिर आपके अंदर फिर नरमी आने लगेगी। आप उसकी पहचान ये है कि आप देखिएगा ख्वाब में आपको ज़्यादा सब बड़ा बड़ा जानवर, बड़ा बड़ा शैतान, बड़ा बड़ा सांप नजर आएगा। समझ लीजिए nafs अम्मारा से गुजर रहे हैं अभी।
और जब न nafs अमारा से गुजर करके जब आपका nafs लवामा हो जाएगा ना, तो देखिएगा कि जानवर तो नज़र आएगा मगर बड़ा सीधा सीधा जानवर, गाय, बकरी, खरगोश, ऐसा कोई जानवर जो बड़ा सीधा, बैल लवामा की तरफ आ रहा है। अमारा के बाद लवामा हो गया, फिर मुल्हिमा में आइएगा ना तो उसमें फिर आपको छोटे छोटे परिंदे अच्छे अच्छे नजर आएंगे, खूबसूरत खूबसूरत हैं, अच्छी अच्छी आवाज़ सुनाई देगी। बड़ी बड़ी रफ्तार है इसमें। वो एक बतावें तब ना, वो ऐसा नहीं कि सरेआम हर चीज़ को तो नहीं ना कहा जा सकता, बहुत सी चीज़ें टेक्निकल भी हैं, उसको फॉलो कीजिएगा। और फिर जब मुतमइन्ना हो जाइएगा तो फिर और अच्छा देखिएगा, एकदम कबूतर और पाड़ुक को देखिएगा, सफ़ेदी देखिएगा, उजलापन देखिएगा, फिर मुर्शिद का आप पर जो है ये होगा, बराबर ये रहेगा आपके साथ, हाँ आपके साथ रहेगा। nafs मुतमइन्ना हो जाइएगा तो आपका पीर आपसे आके मिल लेगा, फिर रसूल की कदम बोसी मिलेगी आपको। ऐसे होता है, कदम ब कदम चलिएगा तब ना होगा, लेकिन सिस्टम से चलना पड़ेगा। तो ये सब चीज़ें हैं। nafs को छोड़ना ही पड़ेगा, nafs को हलाक कीजिएगा तभी आप जो है खुदा तक पहुंचिएगा। और जब आपका nafs हलाक हो जाएगा तो जो बचेगा वो nafs रहमानी हो जाएगा। वो भी nafs कहलाता है लेकिन वो nafs रहमानी हो जाता है। nafs का कितना अक़साम था बताए थे ना, सात अक़साम। हाँ, तो सब छोबो मंजिल से जब गुजरिएगा ना तो nafs रहमानी हो जाएगा। तो उस उस nafs से उस nafs का होना नहीं होना बराबर है। हाँ, और राजिया मर्जिया वाला से आगे की बात है, माने होना जो है उसका नहीं होना है, मतलब वो है भी तो पाक हो गया। हाँ, मौत से पहले वो मर के गुजर गया, वो मर गया हर ख्वाहिशात से। वो खाता है आदमी लेकिन अपनी ख्वाहिश के लिए नहीं खाता, वो सोता है मगर ख्वाहिश के लिए नहीं सोता है। वो उसका खाना सोना जो है मतलब बशरियत से बाहर की चीज़ है, सिर्फ वो एक फॉर्मेलिटी मेंटेन कर रहा है। वो उसका सूरत बरज़ख का सूरत, मैंने एक जैसे बताते हैं उसके मिसाल मौलाना रूम दिए हैं मसनबी में कि देखते हो कभी कभी आदमी जो खेत में काम करता है ना, जो लगाता है भुट्टा उट्टा, तो आदमी का मूरत बना करके गोड़ हाथ ऐसे करके लमका करके यहाँ पर रख देता है खंभा गड़ के, काहे भाई, ताकि कोई देखे जानवर कह रहे आदमिया खड़ा हो जा पर नहीं जेबे तो मारते, मतलब उसके अंदर भूसा भरा हुआ है, वो आदमी नहीं है। उसी तरीके से जो मौत से पहले मर चुका है वो आदमी नहीं है, उसके अंदर नूर भरा हुआ है, भूसा नहीं, नूर भरा हुआ है, उसका अंदर नूर भरा हुआ है। डरो उस सब आदमी को पहचानो, उस सब आदमी को चीन्हो और पहचानो और बचो उस वो सब आदमी बड़ी खतरनाक होता है।
अल्लाह राम फरमाया हम लोगों पर। हम तो वहाँ बड़े खुशकिस्मत है, हम तो वैसन का आदमी के साथ सोते हैं सोलह बरस। अरे वाह, हाँ अभी तक मेरा बदन गनगनाता है सोच करके कि हम कैसा आदमी के साथ सोए हैं। अरे बाप, अरे बाप, अरे बाप, अल्लाह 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 सोच के होने लगता है मन। हम जिसके साथ सोलह साल सोए हैं वो आदमी था ही नहीं। बशर के शक्ल में अंधों को क्या मालूम होता। कौन बशर? हमें आप, हमें तो कीड़ा मकोड़ा ये हो। बशर की बात हो रही है, बशर की, नास की नहीं, आदम की नहीं, इंसान की नहीं, आदम के नहीं, नास की नहीं, बशर की। कुरान में आदम का चार लफ्ज आया है, जरा गौर करो, कहीं इसका ताल्लुक चार nafs से तो नहीं। या अय्युहन्नास, या बनी आदम, या अय्युहल इंसान, मिसलो बशरकुम, तुम्हारे जैसे बशर हैं। कामलीन जो होते हैं ना, वो मौत से पहले मर चुके होते हैं, वो nafs से पाक हो चुके। अब कहिएगा अच्छा वो तो घारा बनाए थे दतौलिया में, तो नफ्सवा नहीं था क्या? फंस गए आप, फंस गए आप, फंस गए आप, तौबा करिए, तौबा करिए, तौबा करिए। तो कुछ तो क्लियर हो ही गया होगा कि nafs को हम कैसे पहचाने, और उसके लिए हमको राह सुलूक में चलना पड़ेगा। nafs को अपनी बुराइयों से पहचानिए और अपनी बुराइयों को एकदम ख़त्म कीजिए। तज़किया nafs कीजिए, तब तस्फिया कल्ब कीजिएगा। और बुराइयों को ख़त्म करने के लिए खाली मुंह से बोले से नहीं होगा, बल्कि बैत होकर के आपको जिक्र लेना होगा, रास्ते में चलना होगा, बगैर चलने नहीं होगा। कोई आसान खेल नहीं है, है आसान खेल नहीं है। और बाकी nafs पर जितना वीडियो मेरा Markaz e Afzaliya पर है सब आप सुन जाइए, ठीक है, टास्क समझ के सुनिए, तब समझ में आएगा।